राधे कृष्ण फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल YashChetna में आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने एक ऐसी चीज़ लेकर आई हूँ, शुक्रिया। शुक्रिया अदा करना एक बहुत, एक मतलब बहुत बड़ी चीज़ है। आप अधिकतर लोग शुक्रिया अदा करने में पीछे हट जाते हैं। Thanks बोलने में लोगों को अच्छा नहीं लगता है, उनको लगता है शायद हम लोग डिग्रेड हो रहे हैं किसी को thank you कहने में, पर ऐसा नहीं है दोस्त। फ्रेंड, आप देखिए, आप किसी का भी शुक्रिया, अपनी फ्रेंड्स का किसी का भी शुक्रिया अदा कीजिए, आपको उसका तुरंत रिवार्ड ज़रूर मिलेगा, उसका अवार्ड आपको ज़रूर मिलता है। फ्रेंड्स, मैं आपको एक जगह की बात बता रही हूँ। हमारे देश में गुरु बहुत हैं और उन गुरु के शिष्य भी बहुत हैं। तो एक ऐसे ही गुरु जी थे, उनके वहाँ पर एक व्यक्ति जिनकी उम्र काफ़ी हो चुकी थी, शायद साठ, साठ पैंसठ साल के होंगे वो, और वो जाया करते थे। और जब वो वहाँ, वहाँ से चलते थे तो हमेशा कहा करते थे, गुरुजी शुक्राना, गुरुजी शुक्राना, मतलब गुरुजी आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप मेरे को इतनी सहायता कर रहे हैं। गुरुजी ने सोचा ये रोज़ मुझे शुक्राना कहता है, ये रोज़ मुझे शुक्राना कहता है, तो मुझे तो इसकी समस्याओं का समाधान करना ही होगा। तो गुरुजी ने एक दिन उनको रोका, उनसे कहा, केशव जी एक सेकंड रुकिए, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। तो केशव जी रुक गए। केशव जी ने कहा, हाँ गुरुजी बोलिए, आपको मुझसे क्या बात करनी है? बोले, देखिए केशव जी, आप मुझे रोज़ रोज़ गुरुजी शुक्राना कहते हैं, तो मैं भी पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपकी समस्याओं का समाधान कर दूँ, पर केशव जी एक बात मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि मैं आपके जीवन में आने वाली फिफ्टी परसेंट प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सका हूँ, बाकी फिफ्टी परसेंट प्रॉब्लम्स आप ही को सॉल्व करनी पड़ेंगी, मैं उनमें आपकी सहायता नहीं कर सकता। जब ये बात सुना तो केशव जी तो रोने लगे। केशव जी ने कहा, गुरुजी मैं तो आप ही के भरोसे पर हूँ, मतलब totally I am depending on you Guruji for everything. Guruji ने कहा, हाँ तभी तो मैंने आपकी समस्याओं का समाधान किया, but I could solve only fifty percent of your problems. तो केशव जी ने कहा, गुरुजी अब मैं क्या करूँ, मैं क्या ऐसा करूँ कि मेरी बाकी समस्याओं का भी समाधान हो जाए? तो गुरुजी ने कहा, देखो जैसे आप मुझे कहते हो ना गुरुजी शुक्राना, वैसे ही आप क्या करो, अपनी प्रॉब्लम्स को शुक्राना बोलना शुरू कर दो। आपकी जो समस्याएँ हैं उनको शुक्राना बोलना शुरू कर दो। शुक्राना, आपकी जो भी समस्या है, सपोज कि आपको समस्या हो रही है खांसी की, आपको जुकाम हो गया है, आपको बुखार हो गया है, शुक्राना खांसी।
शुक्राना खांसी। इस तरीके से आप बोलिए तो बोलने से क्या होगा, वो खांस, जैसे हम किसी का जब शुक्रिया अदा करते हैं तो वो खुश हो जाता है, है ना? खुश होकर वो हमें रिवार्ड देता है, अवार्ड देता है। हम जब भी किसी को thank you कहते हैं, वो कहते हैं okay okay okay, it's all right, nothing. तो जब आप अपनी खांसी को, अपने ज़ुकाम को शुक्रिया अदा करेंगे तो वो भी आपको छोड़कर चले जाएंगे। दोस्तों, इसी तरीके से हमारी ज़िंदगी में ना जाने कितनी सारी समस्याएं हैं। उन समस्याओं को चीखने चिल्लाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप यदि उन समस्याओं को शुक्रिया अदा कर देते हैं तो वो समस्याएं आपको छोड़कर चली जाएंगी। मैं जानती हूँ मेरा ये वीडियो सुनकर आपको हंसी आ रही होगी कि आज मधु ये कैसी बातें कर रही है कि समस्या को शुक्राना बोलो और छोड़ के चली जाएगी। फ्रेंड्स, हींग लगे ना फिटकरी, आपका कुछ भी नहीं जाएगा। मेरे कहने पर एक बार इसको ट्राई तो करके देखिए, आपका कुछ जाने वाला नहीं है। But you know there is one thing you have to keep in mind. मेरे कहने पर जब आप ट्राई करते हैं friends, you will have to have full faith on yourself, full faith on what you are saying. आप क्या कह रहे हो, शुक्राना खांसी, तो इसलिए नहीं कि मधु ने कहा है, बट अपने आप में पूरा विश्वास जगाइए, पूरे फेथ के साथ शुक्राना खांसी बोलिए कि आपको पूरा विश्वास है वो खांसी आपको छोड़कर चली जाएगी। ऐसा आप, आपको विश्वास, आपको अपने अंदर ये विश्वास जगाना पड़ेगा। तो मेरे कहने पर फ्रेंड्स इस विश्वास को जगाइए, अपनी प्रॉब्लम्स को भी शुक्राना कहिए और उन प्रॉब्लम्स से निजात पाइए। फ्रेंड्स, हम सबकी ज़िंदगी में कोई ना कोई गुरु ज़रूर हैं, चाहे तो गुरु बृहस्पति देव, श्री कृष्ण, या आप जिनको भी गुरु मानते हैं, या इस संसार के ही किसी गुरु को आपने गुरु बना रखा है, तो प्लीज़ अपने गुरु जी को भी शुक्राना गुरु जी ज़रूर कहिए। इसके साथ ही मेरे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। Radhe Krishna friends, see you soon.